है फ्रेंज एक और बार आपका स्वागत है मेरे चैनल पर क्रियेट इस्टेलन सब्सक्राइब कार मैं हुपिंग की और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और आपको बहुत ही इंपोर्टन प्रड़क्ट र तो मैं अपने चैनल पर काफी अलग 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 ब्रेंद्स की कॉफी रिव्यू कर चुकी हूँ और आज मैं यह अमीरो वाली कॉफी जो कि मेरी सबसे फेवरेट है अगर आप मेरे चैनल में सब्सक्राइबर हो अल्रेडी मेरी यूट्यूब तो आपको पता होगा मैं हर क कॉफी रिव्यू में बोलती हूँ कि मेरी टॉप फर्स्ट वन फेवरेट है डेवी डॉफ कॉफी और दिस इस डेवी डॉफ ओके अंड यह है इसकी पाकेजिंग 100 ग्राम का कंटेनर है अमीरो वाली कॉफी में क्यों बोलती हूँ इसको क्योंकि इसकी प्राइस है 650 रुप डिफ्रेंट फ्लेवर्स मिलते हैं अगर आप कॉम्बो पैक मंगाते हो तो आपको थोड़ असा यूझनो 250 तक डिसकाउंट मिल सकता है और इसमें कुछ फ्लेवर्स है यह है रिच अरोमा और इसमें आपको एस्प्राइसो भी मिल जाएगा और सो नॉर्मल रेगिलर फ्ले आपको क्योंकि यह ऐसे ही अमीरो वाली कॉफी नहीं है इसकी प्राइस एक्सपेंसिव है अफकोस इसका टेस्ट भी सबसे बेस्ट है तो टेस्ट आपको सब में मिलेगा लेकिन जो एक आरोमा रिच अरोमा स्टॉंक खुश्बूज इसको बोलते हैं वह आपको इसी फ्ले जानी कंपणी थी जैसे की नेस कोफी नेस कोफी गोल्ड ब्रू संफीस्ट उसमें कुछ मात्रा चिकोरी की मिलाई जाती है जो कि अगर आप जादा कॉंटिटी में यूस करते हो कॉफी तो आपको इससे हेल्थ इशू हो सकते हैं नौट फ्रॉम कॉफी बट फ्रॉम दचि कर लें अगर उसकी किसमत में कुछ लिखा है होना तो होके रहेगा कोई नहीं पिचा सकता है उसको राइट तो इसमें आपको 100% अराबिक बीन्स मिलेंगे अराबिक बीन्स की सबसे अच्छी बात क्या होती है कि वह बिल्कुल कड़वी नहीं होती है जैसे कि अगर आप इ इसमाल कर रहे हो ती स्पून नोट टेबल स्पून तो दो स्पून भी अगर आप कर रहे हो तो नॉर्मल लाइट कलर की कॉफी बनेगी ज्यादा डार्क कलर की नहीं बनेगी खुश्भू के मामले में जब भी आप कॉफी बनाओगे पूरे रूम में इसकी जो अरोमा है न इसीं लिए अं दूसरा ये मेरे हैड़क को दूर करता है जबकि पूरी दुनिया मुझे हैड़क देती है और कोफी जो मेरा कम करती है तीसरी बात हम लोग कोफी पीक एक एनरजी फील करते है जो लेजीनेस होता है वह दूर हो जाता है morning में specially लोग कोफी पीते है आफ्र ज जुकसान ही देगी अगर आप empty stomach उसको consume कर रहे हो तो तो आप इवनिंग में नून में पी सकते हो meals के साथ भी include ना करें चाय काफी बाकी तो यार आपकी मज़ी है तो इसको मैं open करके भी दिखाती हूं जो कि मैंने आदा container खाली कर लिया है वाओ अच्छा इसमें जो spoon है यह को लक्टी का spoon मैंने इसमें add करके रखा है जो कि इसमें included नहीं मिला था यह हम लोगों ने जो मेटों से कुछ दोसा वगेर ऑडर किया था उसके साथ मिला था तो मैंने सोचा इसमें हम लोग यूज कर लेते हैं क्योंकि काफी इजी होता है कॉफी बनाना मैं यह वाला वन एंडे हाफ स्पून जो है वह एड़ करती हूं आप देख लिए कॉंटिटी और आप अपने टेस्ट के पॉस करके पढ़ सकते हो प्राइस भी यहां पर लिखा हुआ है शेल्फ लाइफ आपको इसमें एक साल मिल रही है यह देखिए यहां पर इंग्रीडेंस लिस्ट है और यह रिच अरोमा फ्लेवर है और हन्रेट परसन अराबिक बीन्स और कुछ नहीं है कंटेनर में और ओ पानी में या मिल्क में इवन अप थंडे पानी में भी अगर आप इसको आड करते हो तो यह काफी जल्दी मिक्स हो जाता है विदिन ए 10 सेकंड्स अच्छे से मिक्स हो जाता है मैं आपको कॉफी बना के भी दिखाओंगी ओकी सौम लोग कॉफी बना लेते हैं और यहां पर गर्म पानी और कॉफी देखो गैस अगर आपको कोई भी cassette का कॉफी फर्सलीते करना है न तो आप इसमें ट्राय करो आइं मीन ब्ल्क कॉफी ट्राय करो विकाओज अगर आप मिल्क में ट्राय करो गी ना तो वह हो नाचरल फ्लेवर उसका पता चलेगा नहीं ठीक है तो यह काफी स्मॉल स्पून है इसको हम लोग कर देते हैं अच्छे से मिक्स कि यहां पर हमारी कॉफी रेडी हो चुकी है और मैं आपको काच के ग्लास में इसलिए दिखाती हूं ताकि आपको इसका कलर भी पता चल सके और अगर आप इसको मिल्क में अट करोगे जैसे कि मैंने आपको बिताया तो वह उतना स्ट्रॉंग यून डार्क कलर नहीं आएगा आप इसको टेस्ट करते हैं वैसे मैंने कर लिया है बहुत बार खुश्बू सबसे पहले सब कॉफी से अलग है इसकी टेस्ट अनदर लेवल पर आपको टेस्ट मेरा जस्ट सूपर्ब पहले मैं अपनी कॉफी एंजोई करते हूँ फिर आगे का रिवीव कंटीनियू करते हूँ यह कॉफी एक्सपेंसिव है इसलिए नहीं बोलूँगी कि यह जाधा टेस्टी है बट यह कॉलेटी के अकॉर्डिंग काफी अच्छी है मानती हो एक्सपेंसिव है लेकिन अगर अच्छा रिच अरोमा ही लगता है अगर आप पाच या छे सो खर्च कर रहे हो तो आइधिंक लाइफ में एक बार अच्छी कॉफी जरूर ट्राय करना बाकी आप अपने बजट के अकॉर्डिंग कुछ भी पर्चस कर सकते हो कोई भी ब्रेंड और इसके अलावा मार्केट में बहुत सारी ब्रेंड है जो कि अच्छी कॉफी सीरियसली सेल करती है टेस्ट अकॉर्डिंग कॉलिटी अकॉर्डिंग और काफी रिव्यूस है मेरे चैनल पर यह अप फ्लिपकार्ट या अमाजोन से पॉचस कर सकते हो और मैं कंपैर नहीं करूंगी क्योंकि अगर आप नेक्स कॉफी की बात करो संफीस्ट ब्रू या फिर आजकल कंट्री बीन है बीनली कॉफी है और सो बैवजिला है तो यूनो हर एक कॉफी एक अपने लेवल पर बहुत अच्छी है ऐसे नहीं बोलूंगी कि वो सस्ती है तो टेस्ट में खराब है नहीं बिल्कुल नहीं ले टू गुड टू गुड टू गुड टू गुड ट्राय करना शाहते होतों कर सकते हो मैं मिलती हो नेक्स वीडियो में तब तक अपना ख्यार रखें बाबाई टेक्या सथ स्रेकार